Tracked का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Tracked का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे ट्रैक किया गया हो या जो ट्रैक किया जा चुका हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Tracked कहते हैं। इसके अलावा Tracked जो है वो ट्रैक का past tense और past participle होता है, यानी कि ट्रैक की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Tracked. और ट्रैक का अर्थ होता है समझना, खोज लगाना, पीछा करना, नज़र रखना, खोज निकालना, पद चिन्हों से पता लगाना। पद चिन्हों का मतलब होता है पाँव के निशानों से पता लगाना या पैरों के निशान छोड़ना। तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उन्होंने जासूस को ट्रैक कर लिया या जासूस का पता लगा लिया है, तो आप कहेंगे they have tracked down the spy, they have tracked down the spy. या अगर आप ये कहना चाहें कि प्रत्येक छात्र की प्रगति को कंप्यूटर द्वारा ट्रैक किया जाता है, यानी कि कंप्यूटर से उसका पता लगाया जाता है या समझा जाता है, तो आप कहेंगे the progress of each student is tracked by computer, the progress of each student is tracked by computer. या अगर आप ये कहना चाहें कि पुलिस ने अपराधी को उसके ठिकाने तक ट्रेस किया या उसके ठिकाने तक उसका पीछा किया, तो आप कहेंगे the police tracked the criminal to its hideout, the police tracked the criminal to his hideout.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।